अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जिन park, सड़क या रास्ते को हम रोजाना देखते हैं, उसके अंदर इतिहास का खजाना छिपा होता है और हमें पता भी नहीं चलता। जब यह हैरान कर देने वाला रहस्य बाहर आता है, तब कहीं जाकर यह एहसास होता है कि यह जगह कितनी अहमियत रखती है। कुछ ऐसा ही Egypt की राजधानी Cairo में देखा गया। Cairo में एक बस्ती है Materia. इस बस्ती के पास एक नाला बहता है। कुछ समय पहले Germany और Egypt के खोजकर्ता पुरानी सभ्यता से जुड़ी चीजों को खोजते हुए यहाँ पहुंचे थे। अपनी खोज के दौरान उन्हें प्राचीन सभ्यता से जुड़ी कुछ चीजें मिली तो उन्होंने अपनी खोज का दायरा बढ़ा दिया। बस्ती के आसपास जब कुछ न मिला तो वे निराश हो गए, लेकिन इसी बीच पता नहीं उन्हें क्या सूझा, उन्होंने वहां बहने वाले गंदे नाले में खुदाई करने की ठानी। शुरुआती खुदाई में तो उनके हाथ कुछ न लगा, लेकिन करीब 100 फुट खुदाई के बाद उन्हें एक विशाल मूर्ति का धड़ नजर आया। जब मूर्ति को निकाला गया तो यह मूर्ति करीब 3000 साल पुरानी थी। यह उस समय वहां शासन करने वाले राजा रामसेस सेकंड की मूर्ति थी। 26 फुट ऊंची इस प्रतिमा की खोजकर्ता 4 साल से तलाश कर रहे थे। इस बस्ती को कई हजार साल पहले हेलियोपोलिस नाम का शहर बसता है। Egypt में मान्यता है कि इस जगह को सूर्यदेव ने संसार की रचना करते समय बसाया था। कई हजार साल पहले जब रोमन साम्राज्य ने इस शहर पर कब्जा किया तो सारी इमारतों को गिराकर नए निर्माण किए। खोजकर्ताओं का मानना है कि उस दौरान ही इस मूर्ति को गिराया गया होगा। खोजकर्ताओं को यहाँ बेशकीमती चीजें मिलने का अनुमान है। नाले से मिली इस बेशकीमती मूर्ति के मिलने के बाद खोज अभी जारी है।